सबसे पहला पॉइंट है Awareness. ये सारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होगा अगर Awareness ना हो। सबसे पहली Awareness ये है कि लेजीनेस बुरी चीज़ है। सबसे पहली Awareness ये है कि लेजीनेस बुरी चीज़ है। ये बात समझना, मानना, एक्सेप्ट करना, कबूल करना बुरी चीज़ है, क्योंकि कई लोगों की मेंटालिटी ये होती है कि इसमें क्या गलत है, इसमें क्या गलत है। अगर इसमें क्या गलत है वाली मेंटालिटी है तो फिर तो आप उसका सोल्यूशन निकालोगे ही नहीं, आप तो उसे गलत समझोगे तो निकालोगे ना। तो हम देखते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह और शाम की दुआएं उन्होंने सिखाई कि मॉर्निंग में पढ़ो, इवनिंग में पढ़ो। वो सुबह शाम की दुआओं में ये वर्ड्स हमें मिलते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कसली, अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ मैं सुस्ती से, मैं सुस्ती से, लेजीनेस से मैं तेरी पनाह मांगता हूँ। क्योंकि सुस्ती जब एक इंसान में होना, वो यूजलेस बन जाता है, वो बर्डन बन जाता है, वो लायबिलिटी बन जाता है। अरे पानी का ग्लास चाहिए तो भी वो इधर आओ पानी दो मुझे। हाँ, ऐसे कई लोग होते हैं जो खुद का कुछ कुछ नहीं कर पाते हैं, they are very very laid back and lazy. वो एक लायबिलिटी और बोझ होते हैं। हाँ, वो आ गए घर में तो मतलब वो अभी सब काम उनके लिए करते रहना पड़ेगा। तो हम देखते हैं कि ऐसे कई लोग होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगा करते थे। सही बुखारी की हदीस है, 8 चीज़ों से पनाह मांगते थे। वो 8 में से एक पनाह है कि अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कसली, अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ सुस्ती से। और सुस्ती कई फॉर्म्स में आती है, वो फॉर्म्स के ताल्लुक से भी हमें बताया गया कि how these things are bad. जैसे फॉर एग्जांपल एक उसका फॉर्म होता है जब एक इंसान ओवर स्लीपिंग कर रहा है। हाँ, ओवर स्लीपिंग कर रहा है मतलब जितना सोना चाहिए, जिस्म को जितनी ज़रूरत है। हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि भाई सोना ही नहीं है, हाँ, या सोना नहीं है अपने आप को स्लीप डिप्राइव कर दो, ये नहीं कह रहे हैं। लेकिन जहाँ पर ओवर स्लीप करता है वो एक लेजीनेस और सुस्ती का एक फॉर्म होता है, वो अपनी ज़िंदगी का टाइम उसमें वेस्ट कर रहा है। तो हम देखते हैं सबसे पहली चीज़ है Awareness. Awareness क्या चीज़ की? नंबर 1, सुस्ती बुरी चीज़ है। नंबर 2, अगर एक इंसान सुस्त है तो वो आइडेंटिफाई करे कि नहीं मेरे अंदर ये प्रॉब्लम है and I have to come out of this, मुझे इस चीज़ से बाहर निकलना है। ये Awareness और इंटेंशन पैदा नहीं होगा तो तब तक इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकल सकता। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, जो मैं आपको सोल्यूशंस आज बताना चाहता हूँ, they are so effective, अल्हम्दुलिल्लाह इतने इफेक्टिव है कि एक नॉर्मल इंसान बहुत आसानी से लेजीनेस के दलदल से बाहर निकल सकता है। लेकिन ये सब चीज़ें नहीं चलेगी अगर इंटेंशन नहीं होगा तो। अगर एक इंसान के दिल के अंदर इंटेंशन नहीं है ना, सब चीज़ें फेल है। बहुत अच्छे फॉर्मूलाज होने दो, these formulas don't work if there is no intention inside. अगर दिल में नीयत ही ना हो उस चीज़ की तो कहाँ से रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि उसके अंदर हमारी नीयत हो और बहुत पुख्ता नीयत हो। बल्कि जो दुआ है वो दिल से आदमी कहे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कसली, अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ मैं सुस्ती से। Awareness के बारे में मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग एंगल ये भी बताना चाहता हूँ। आज जो हमें ना एक कल्चर में रहते हैं, वो कल्चर कौन सा है? एक ऐसा कल्चर है जिसके अंदर आराम है हराम, ये कल्चर है। मतलब क्या, आप कॉर्पोरेट कल्चर देखें कि 16 घंटे काम, 14 घंटे, 18 घंटे काम, मतलब क्या है कि आदमी को बस निचोड़ दो, बस उसके अंदर कुछ बचना नहीं चाहिए। तो क्या हम लोग लेजीनेस से ये कह रहे हैं? तो नहीं, हम ये कह रहे हैं कि आपका रेस्ट का वक्त है तो रेस्ट करिए, ये बॉडी का हक है आप पर। इन्ना ली जसदिका अलैका हक्कुन, सही बुखारी की हदीस है। Your body has a right over you, ये जिस्म का तुम पर हक होता है, तो वो हक अदा करना है। तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि अपने आप को टोटली डिप्राइव कर दो। उसी तरह आप देखते हैं कि एक कल्चर है जिसके अंदर ये कहा जाता है कि फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो, बीवी बच्चों के साथ, what is this, काम करो काम। तो बीवी बच्चों के साथ आप स्पेंड कर रहे हो time, this is not laziness. ये एक जिंदगी की सोसाइटी का रिक्वायरमेंट है, एक हेल्दी सोसाइटी का रिक्वायरमेंट है, एक हेल्दी फैमिली का रिक्वायरमेंट है। प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस इब्न माजा में सही सनद से है, कि तीन चीज़ें हैं वो लाह व लाइब में काउंट नहीं होता, वो वेस्टेज ऑफ टाइम में काउंट नहीं होगा। और उसके अंदर एक चीज़ ये भी है कि एक शख्स अपनी बीवी के साथ कुछ प्लेफुल बातें कर रहा है, मतलब कुछ हेल्दी अच्छी बातें कर रहा है, this is not wastage of time. तो यानी क्या है कि बीवी के साथ, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है, उनकी अपब्रिंगिंग, उनके साथ खेलना, उनके साथ बात करना, उनकी पर्सनैलिटी को मोल्ड करना, ये इन्वेस्टमेंट है कल का। This is not wastage of time. और क्या वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं है कि जैसे मिसाल के तौर पर, जैसे मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि we have to remove some time for connecting with our creator. अब वो टाइम कई लोगों को लेजीनेस लग जाए, बोले ये तो वेस्टेज है, नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट है, इसकी वजह से बेहतरीन रिजल्ट्स पैदा होते हैं। तो ये जो कंसेप्ट है जहां पे बस कुछ वक्त मत दो एक इंसान को, उसके अंदर से कितना निचोड़ के ताकत निकाल सकते हो, this is efficiency.
अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ ज़रूरी है। iPlus TV, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या DTH operator से iPlus TV आज ही डिमांड करें। iPlus TV free to air और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है।